Good morning kids. Today we are going to learn about indirect and direct speech, जो कि मैंने आपको पहले के वीडियो में बेटा समझा दिया है, राइट। तो आज मैं उसके एक्सरसाइज जो कि वर्कशीट नंबर नाइन में आने वाला है वो आपको शॉर्ट में समझा देती हूँ, ठीक है, इसके आंसर्स के साथ। पहले मैं आपको एक प्लेन वर्कशीट भेजूँगी which is carry only questions, उसके बाद आपको ये आंसर वाली वर्कशीट दी जाएगी। तो आपको वो प्लेन वर्कशीट में पहले आपके खुद के आंसर्स बनाना है by your own self, whether it is wrong और राइट। बाद में ये मेरे आंसर वाले वर्कशीट के साथ आपको क्रॉस वेरीफाई कर लेना है कि आपके आंसर्स राइट है या wrong. Okay kids, so let's continue without wasting our time. The first question A number is what? Read the sentence. आपको सेंटेंस पढ़ना है एंड डी एस लिखना है in front of the sentence which is indirect speech, और जो इनडायरेक्ट स्पीच होगा उसके सामने आई डी एस और डायरेक्ट के सामने डी एस लिखना है बेटा। सिर्फ आपको यही चीज़ ध्यान में रखना है, राइट। तो डी एस कहाँ पे आएगा आपको पता ही है बेटा, जब आपका जो क्वेश्चन होता है एपोस्ट्रॉफी के अंदर फुल स्टॉप के साथ, that all are coming in D S, direct speech में, और जिसमें आपको एपोस्ट्रॉफी नहीं मिलेगी, सिंपली आंसर में बना होगा दैट के साथ लगाकर, वहाँ पे आपको आई डी एस लगा देना है इनडायरेक्ट स्पीच। तो आपका फर्स्ट क्वेश्चन है, Heera said let us bury the money here, right. Heera बोल रहा है, फिर एपोस्ट्रॉफी के अंदर डाल दिया है कोटेशन मार्क में कि पैसे कहाँ छुपाना है, राइट। वहाँ पे दैट नहीं लगा, इसलिए आपको यहाँ पे डी एस लिखना है, it means direct speech. Second number है, Birju said that they should hide the money in a pit, यानी बिरजू ने बोला कि सारे पैसे हमें, वो सारे पैसे पिट के अंदर छुपा देना है। तो ये हो गया इनडायरेक्ट स्पीच, क्योंकि वो खुद बोल रहा है। Birju said it is not wise to take so much money home. यहाँ पे देखिए बेटा कोटेशन मार्क, मार्क में आपका स्पीकर का सेंटेंस और प्लस कोटेशन मार्क के अंदर आ रहा है, वो दैट भी नहीं लगा, इसलिए आपको यहाँ पे सिंपली डायरेक्ट स्पीच यानी डी एस लिखना है। फोर्थ नंबर है, Birju said that everyone would ask them for a money. Birju ने कहा कि सभी लोग उनसे पैसे के बारे में पूछेंगे, तो बिरजू ने खुद कहा है और कोटेशन मार्क में हमारा सेंटेंस नहीं आ रहा है, तो आपको यहाँ पे सिंपली इनडायरेक्ट स्पीच यानी आई डी एस लिख देना है। नेक्स्ट नंबर है, Heera said let us make a small amount of money with us, take us some small amount of money with us, थोड़े से पैसे ही हम अपने साथ ले जाएँगे, यानी हीरा बिरजू को बोल रहा है, राइट। तो यहाँ पे स्पीकर का जो सेंटेंस है वो कोटेशन मार्क में है और दैट नहीं लगा, इसलिए D S direct speech.
Next one है Birju told Heera that he needed some money. Birju ने किससे कहा? हीरा से, कि उसे कुछ पैसों की ज़रूरत है। यानी बिरजू ने खुद हीरा से कहा और दैट लगा हुआ है, कोटेशन मार्क नहीं है, इसलिए indirect speech, it means I D S. Birju said let's go and make take out some money from the pit. Birju ने कहा कि चलो कुछ पैसे हम उसमें से निकाल लेते हैं, यानी बिरजू ने खुद कहा, इसलिए D S, direct speech. Heera said that he too needed some money. Heera ने कहा कि मुझे भी कुछ पैसों की ज़रूरत है, इसलिए ये I D S, indirect speech. Birju shouted the money has been stolen you thief. Birju ने कहा कि सारे पैसे चोरी हो चुके हैं, तुम चोर हो। D S, direct speech. And the last one is Heera said that he had not stolen the money. Heera ने कहा कि मैंने पैसे नहीं चुराए हैं। Indirect speech, because that लगा हुआ है तो आपको ज़्यादा टेंशन नहीं लेना है बेटा। अगर दैट आपके सेंटेंस में होता है तो आपको वहाँ पे आई डी एस सिंपली लिख देना है without any doubt, without any confusion. Okay kids, I hope you all are getting my points very well. Thank you so much everyone. Stay safe at home. God bless you all.